सिखरकेडमी के ओनलाइन प्लेटफोर्म पे आप सभी का स्वागत है और जिस तरीकी से आप लोगों ने देखा कि हमारी बीस प्रस्णों के एक सिंखला चल लेती हिंदी की चली उत्राखंड चला और जीएस चला अब लास्ट जो छूटा हुआ था वो है आपकी पास करेंट अब करेंट एप्रेंट के आप मेदेशन आप लोगों के देखेंगे लेकिन इसमें जो है जब आप जो है लुट तक इस वीडियो को देखेंगे तो लास आप जो मैंने परिस ओलंपिक दोजार चोवीश जो है इमपॉर्टेंट उसमें डेटा है फैक्ट है वह सारी चिज केंद्रिये बजट 2024 में बिक्सित भारत लक्षा का रोड़ मैप हेतू, मुक्य तौक किन जातियों पर ध्यान केंद्रित किया गया है, जिसमें से पहला है आपका गरीब, आपका अन्यदाता, आपका महिलाएं और इन मैंसे, इन मैंसे सभी, तो आप लोग बतें इसका अंसर क का आंसर है D, इन मैसे सभी, यानि इन मैसे सभी जातियों को जो है फोकस किया गया है, और मुख्य तो ध्यानक नाप लोग, इसमें चार जाती है, यानि गरीब है, मैला है, अन्यदाता है, और युवा है, एक और है इसमें, वो चौती जाती है आपका युवा, यानि आप अगर पूछेगा, इस बार की बजट का जो है, मुख्य विसाइक क्या है, तो इसमें जो है, मुख्य विसाइक कौन कौन से, अगर विसाइक की बात करेगा, तो यह रोजगार है, तुम्हारा रोजगार है, ठीक है, रोजगार है, दूसरा तुम्हारा कॉसल पर सिक्षन है कोसल पर सिक्षन है और तीसरा आपका जो है कोसल पर सिक्षन है तीसरा आपका जो है MSME सेक्टर है MSME सेक्टर है और चौथा आपका जो है चौथा आजाएगा आपका जो है मध्यम वर्ग चौथा आ जाएगा आपका मध्यम वर्ग ठीक है आप लोगों ने इसमें confusion नहीं होना है अगर पूछेगा कि भाई जो है road map है तो मुख्य तो किन जातियों पर फोकस किया गया है तो जातियां हमारे पास चार है जिसमें से पहले गरीब है अनदाता है मैलाएं है और चौथी जो है युवा है तो यानि ये सभी है और मुख्य विसाई पूछेगा तो मुख्य विसाई में तुम्हारे पास रोजगार है कोसल पर सिक्चन है MSME है और तुम्हारे पास मध्यम वर्ग है ठीक है चलिए इसी करब हम आगे देखते हैं अगला क्वेशन है हमारे पास अगला क्वेशन आ जाएगा अगला क्वेशन है हमारे पास क्वेशन नमर दू ठीक है क्वेशन नमर दूसरा हम लोग देखते हैं तो क्वेशन नमर दूसरा हम लोग देखेंगे इसमें क्या-क्या पूछा गया है तो question इसमें देखेंगे कि वर्स दोजार चौबिस में Quad देशों का वार्षिक नेतरत्व सिखर सम्मेलन किसकी मेजवानी में आयुजित होगा तो आप लोगों ने इसको बताना है किसकी मेजवानी में आयुजित किया जाएगा तो आप लोग इसमें देखेंगे सबसे पहले थोड़ा जान लेते हैं कि Quad है क्या यानि अगर मैं Quad की बात करूँगा तो Quad में ये चारू की चारू देश आते हैं यानि कि इसमें USA भी आता है जापान भी आता है और इसमें अगर बात करेंगे कि ये इसकी शुरुवात कब की यानि Quad की अगर सुरुवात की अगर में बात करता हूं तो Quad की सुरुवात वर्स 2007 में यानि कि वर्स 2007 में क्वार्ट की अगर में बात करूँगा तो वर्स 2007 में जो जापान के प्रधान मंत्री थे जापान के प्रधान मंत्री जापान के प्रधान मंत्री इनके द्वारा जो है इसकी जो है संस्तुति दिए गई कि भाई एक जो है क्वार्ट सिकर बनाया जाएगा तो इसमें जो है य भारत इस बारत का करेगा इसकी की है मेजवानी करेगा ठीक है correct answer भारत ठीक है ठीक है फिर देखेए अगला Q E S भड़़ते हम अगले Q E Q योर ए संहे हमारे पास आप लोग लगाते ने पास ए अगला नागेसके हम लोग 드खेंगे कि यानि तिसरा question हम लोग देखेंगे तीसरा question है तीसरा question है मारे पास कि हाली में प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने धर्ती आबा धर्ती आबा जन जाती ग्राम उत्गर्स अभियान कहां से आरंब किया है ठीक है option number a है इसका हरियाना option number b है आपका जो है option number b है आपका पोड़ी शा, option number c है आपका महारास्ट, option number d है आपका जारकंड तो इसमें से आप लोग जो है सही आंसर बताइए वाई क्या होगा इसका ठीक है बताइए आप लोग क्या आंसर होगा इसका तो इसका आंसर है आप लोग क्या आंसर है जारकंड जारकंड में जारकंड से इसको शुरुवात की गई और option number 10 का जो है correct answer होगा, ठीक है, option number 10 का जो है correct answer है, ठीक है, इसी कराम में हम देखते हैं, अगला question हमारे पास, अगला question है हमारे पास, अगला question आईगा, अगला question है हमारे पास, question number 4 है, यह भी important question है, question number 4 आप लोग देखेगा, question number 4 है, कि हाली में, सांस्कृतिक स्रेणी में, भारत का 43 यूनेस्को विश्व धरोवर, इस थल कौन सा बना है, option number A है आपका, सांतिनिकेतन, option number B है आपका, होईसल मंदिर, option number C है आपका, मोईदम, और option number D है आपका, धोला वेरा, तो आप लोगों को बताना है, कि भाई, इसका correct answer कौन सा होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो इसका correct answer क्या होगा, आप लोग बताईगा, इसका correct answer है, आपका जो है, मोईदम, ठीक है, मोईदम, मोईदम है कहाँ, यह आपका जो है अशम में है अशम में यह पढ़ता है ध्यानकना इसको अशम में है और यहां पर इसकी जो इस्तापना जो की गई थी हम बात करेंगे इसकी तेरवी सताब्दी यानि तेरवी सताब्दी में तेर्वी सताब्दी में तेर्वी सताब्दी में वो करिए थी तुम्हारी ताई ओहम के द्वारा ताई ताई ओहम के द्वारा यानि ताई ओहम के द्वारा किया गया ठीक है तेर्वी सताब्दी में ताई ओहम के द्वारा किया गया और जहें अगर लोकल लेंग्वेज में से मैं कहूं कि से क्या कहते हैं इसे कहते हैं तो मारा आत्मा का घर मोईदम मतब हो गया आत्मा का घर आत्मा का घर तो आप लोग गुगल करके इसके इमेज जरूर देखिएगा कि कैसे मोईदम की इमेज कैसी है ठीक है तो असम में है और यह तेरियू सताब्दी में यह ताई अगला क्वेशन आएगा हमारे पास अगला क्वेशन है कि नमर पाँचों है मारे पास केंद्रिय प्रदूसर्ण नियन तरन बोड्ड द्वारा आयोजी स्वच्वाइज सर्विक्षण 2023 में किस सहर ने पहला इस्थान प्राप्त किया है तो आप को इसमेसे पहला इस्थान बताना है तो आपका नबर आपका एहमदाबाद एह आपका भूनेश्वर आप्सन नबर स्यापक, आपका इंदोर आपका आंसर करें बताइए वाई कौन सा आंसर होगा थीक है इसका आंसर कौन सा होगा आप लोगोंने बताना है तो इसका जो है exact answer है आपका जो है वो है option number D इंदोर ठीक है इंदोर जो है correct answer है इसका ठीक है तो ध्यान अकना इसका जो है इंदोर D इसका correct answer है ठीक है इसी क्रम में हम देखते हैं अगला question हमारे पास जो आता है question number 16 है हमारे पास ठीक है question number 16 है question number 16 है question number 16 है हमारे पास देखता है question number 6 कि हाली में हाली में antirastia sorghadvandana का antirastia sorghadvandana सववाँ पूर्ण सदस्य कौन बना है तो इसमें से option number A आपका Panama, option number B है आपका Pragueway, option number C और option number D है आपका Spain, तो आप लोगों ने बताना है वे जो है कौन है इसमें यह आपका correct answer है और ध्यान लगना 101 अभी 101 जो देश बना है बनने की जो घोसना है वो होगे इसकी नेपाल की वो अभी नेपाल की घोसना हुई है ठीक है यहां सोवा पूछा गया है और आपको जो है 101 अगर पूछेगा तो यह है आपका जो है हाली में यह घोसना हुई है और नेपाल की तो जान लेते हैं अंतराश्चे सौर गडवन अगर आप लोग इसके बारे में अगर तोड़ा बोत अगर जानकारी होगी तो आप लोगों को पता है कि 2015 में यह बना था ठीक है भारत और फ्रांस के सहयोग से इसको जो है बनाया गया था यह भी आप लोगोंने यह डारेक्टर कोन है दो यह डारेक्टर है ने ध्यानकनय है इसके डारेकटर है Dr. Ajay Mathur इसके यह बनाया इसके अध्यानकन इसके painter कहाँ है इसका headquarter काँ है इसका headquarter है शेयाइन ह्वार्या ऋंतर है कहां पर हाई breaker गूरु गराम ठीक है ध्यान अगने इस वाद को गुरु ग्राम में ठीक है अब इस इक्रम में हमारे पास जो है अगला क्वेशन आता है अगला क्वेशन देखेंगे हम लोग ठीक है अगला क्वेशन देखेंगे अगला क्वेशन है हमारे पास अगला क्वेशन है हमारे पास अगला question है मारे पास सात्वा question है मारे पास कि 3 मही 2024 को चीन ने किस मिसन को चंद्रमा के सुदूर हिस्से से नमूने एकत्रक और पृत्वी पर लाने के लिए लॉंच किया है जिसमें option नमर यह है आपका चांग 5, option नमर भी है आपका चांग 6, option नमर C है आपका चांग 7, option नमर D है आपका चांग 4, तो आप लोग बताईए भई क्या आंसर होगा इसका आप लोग बताईए इसका जो है कौन सा आंसर होगा इसका तो इसका जो है सही आंसर होगा इसका जो है option नमर B option नमर B जो है चांग 6 इसका जो है correct answer है, option number 20 का correct answer है, ठीक है, और जब मैं question पढ़ रहा हूँ, तो आप लोग जो है, अपने answer बताते रहें, ठीक है, तो इसी क्रम में, अगला question देखते हैं, अगला question है हमारे पास, अगला question आईगा इसके बाद, यानि आठवा question है, आठवा question देखते हैं हम लोग, किसने launch किये हैं, किसने launch किये हैं, option number A है आपका Australia, option number B है आपका Japan, option number C है आपका दक्षिन कोरिया, और option number C है आपका New Zealand, तो आपको बताना है, होलोग्राफी नोट किसने जारी करे हैं, विस्वा का पहला देश है, ठीक है, होलोग्राफी मतब एक जह है, कूली मिलाके ये किया गया कि नकली नोट उसे बचने के लिए, आप इसमें क्या किया गया, होलोग् होता है, तो इसमें से आप लोग बताएगे, क्या आंसर होगा इसका, बताएगे फटा-फट, ठीक है, इसका आंसर है आपका जापान, जो है, इसका जो है, जापान है, अगर हम बात करेंगे, तो कौन है इसमें, ये जो है जापान है, ठीक है, correct आंसर इसका जो है, जापान सबसे प्रदोसित राजधानी के रूप में किसे नामित किया गया है तो आपको बताना है बताए फटाफट कौन है ठीक है कौन सी राजधानी है जिसको जो है पहले स्थान पर रखा गया है ठीक है तो बताएए तो इसका आंसर आप लोगोंने उम्मीद है बता लिया होगा ठीक है और पूछेगा कि सबसे प्रदोसित महानगर अगर पूछेगा तो वह है तुम्हारा बेगू सराई बिश्व का सबसे प्रदोसित महानगर पुछेगा वह है आपका अगर प्रदोसित महानगर पूछेगा अगर प्रदोसित कि हाली में SBI के चेर्मेन के पद पर किसे चुना गया है जिसमें option number A है आपका स्री निवासुल सेटी option number B है आपका रवी अगरवाल option number C है आपका मोहित कमबोज और option number C आपका गिरिजा सुब्रमेन चलिए आप बताईए कौन किसे किया गया है आप फटाफट आंसर बताईए ठीक है बताईए आपने आंसरों को किसे निउक्त किया गया है बताईए भई फटाफट किसे न्युक्त किया गया है ठीक है वो न्युक्त किया गया है आपका स्री निवासुलू सिट्टी को ठीक है ध्यान रखना ओप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है ठीक है करेक्ट आंसर है और कौन से रेंग के हैं यह यह तुमारे 27 नंबर के यानि 27 नंबर के क्या है ये तुमारे SBI के चेर्मेन है ठीक है ध्यान अगना इस बात को चलिए आगे बढ़ें आगे देखते हैं अगला question है मारे पास 11 question है मारे पास 11 question देखते हैं 12 question देखते हैं कि मित्स थे स्था थे त्युन conversion आता है हमारे पास हली में हरिनी अमर सुर्य किस देष की इसकी है तीसरी महिला परधान ठीक है, इसका जो है exact answer है, वो है Sri Lanka ठीक है इसका जो है correct answer होगा. हरीनी अमर सूर्य कहां की प陷्धनमंतरी न्यूक्ती की गई अभी जो है स्रीलंका की प्रद्धनमंतरी से न्यूक्ती किया गये ठीक है, इसी क्रभ में हम अगला question देखते हैं अगला question क्या है मारे पास आ जाता है मारे पास ठीक है यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा explanation में नहीं कर रहा हूं question हो का ताकि आप लोगों के लिए एक एक question जो है फटा फट हो जाए और ज़्यादा से ज़्यादा question आप लोगों को लिए बने वक्तर काम समय में ज़्यादा question मिले ठीक है अगला question है मारे पास बारवा question है Paris Olympics से समद्धी था यह कि Paris Olympics 2024 में भारत पदक तालिका में कौन से इस्थान पर रहा है ठीक है आप लोगोंने बताने वाई कौन से इस्थान पर रहा है जिसमें option number A है अप्सेन नमर भी है शिक्स्टी एट वे और option number C है 31 और option number D है 32 तो आप लोग बताईए वाई कौन से किस इस्थान पर रहा आप लोगोंने बताना है किस इस्थान पर रहा बताए कौन सा इस्थान है ठीक है तो यह इस्थान है आपका जो है option number C, 31 इस्तान पर, ठीक है, 31 इस्तान पर है, C इसका correct answer है, और Paris Olympic अभी जो है, हम last slide जब देखींगे, तो पूरी चीज़ें आपको जो है, Paris Olympic से सम्मंदित, पूरी चीज़ें, पूरे important data fact वो last में है, ठीक है, तो चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला question है मारे पास, अगला question है यानि कि हमारे पास 13 question के अगर बात आएगी, को 13 question है हमारे पास, 13 question है, कि हाली में, FSSAI के, राज्य खाद्य सुचकांक, 2024 में, किसे सीर्ष इस्तान प्राप्त हुआ है, ठीक है, इसमें से option number A है आपका, जमू कस्भीर, option number B है आपका केरल, option number C है आपका गुजरात, और option number D ह इन में से कोई नहीं, तो बताइए भाई, कौन हो सकता है, थोड़ा आप अपना educational guess लगाईए, कौन हो सकता है इसमें से, ठीक है, तो इसमें, option number B, इसका correct answer है, यानि कि केरल है, ठीक है, इसका correct answer क्या है, आपका केरल है, ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं, अगला question क्या है अगला question आईगा इसकी बाद, ठीक है, अगला question है, यानि अगले question की अगर मैं बात करूँगा, तो अगला question आता है हमारे पास, यानि चोद्वा question है हमारे पास, चोद्वा question हमारे पास, दादा साहब फाल के lifetime achievement पुरुषकार 2024, 2024 में किसे समानित किया गया है, जिसमें option number A है आपका, option number A है आपका, आसा पारिक, option number B है आपका, अरपना, बाल मुरली, और option number C है आपका, रजनी कांत, और option number D है आपका, मिथुन चक्रवर्थी, तो बताए भाई, कौन होगा इस cancer, आप लोग बताए कौन सा answer सही होगा, चलिए बताए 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 आप लोग, कौन ह चलिए ठीक है बाई, जो है, option number D, यानि मिथुन चक्रवर्थी, अभी जो है, इनको देने की घोशना की गई है, ठीक है, ये correct answer है आप लोगों का, ध्यान एकना इस बात को, ठीक है, तो इस एकरा में हम अगला question देखते हैं, अगला question क्या है हमारे पास, अगला question आता है, य इसे वाई सेना परमुक न्यूक्त किया गया है, जिसमें से option number E है आपका, अमरित मोहन, option number B है, अतीसी मौलेना, option number C है, अमर प्रीट सिंग, और option number D है, इनमें से कोई नहीं, बताए भाई, कौन answer होगा इसका, बताए आप लोग कौन सा answer है, ठीक है, तो इसका सही answer होगा आ कर्मुक बनाने की घोशना की गई, ठीक है, चलो इसे कर्म में है, अगला क् וेंशन देखते हैं, अगला क्वेशन है, अगला क्वेशन है, सोलवां क्वेशन आएगा हमारे पास, शोलवां क्वेशन है, सोलवां क्वेशन के अगर बात आती है तो देखते हैं कौन है क्या है लिखा है सोलवां क्वेशन है मारे पास एसिया पावर इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा इस्थान मिला है जिसमें से ऑप्सिन नमर यह है आपका पहला इस्थान option number B है आपका दूसरा इस्तान option number C है आपका तीसरा इस्तान option number D है आपका चौता इस्तान तो बताई भाई कौन सा इस्तान मिला है कौन सा इस्तान मिला है पहला मिला, दूसरा मिला, तीसरा कौन सा मिला है बताई आप लोग क्या हो सकता इसका जह है अगर इसके जह है correct answer की में बात करूँगा तो जो है भारत को जो है तीसरा इस्थान मिला है ठीक है भारत को तीसरा इस्थान मिला है ये इसका जो है correct answer है और पहले की में अगर बात करूँगा तो वो मिला है तुम्हारा USA को यानि USA को मिला है सवक्तराजी अमेरिका को मि ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला कुशन है मारे पास कि सत्रवा क्वेशन है कि कतन वाला कुशन है मारे पास यानि आप लोग इसमें देखेगा Q7 कि निमने लिखित कसनों पर विचार कीजिए अब उसमें ए लिखा गया है कि हाली में अंतराष्टिय सांती दिवस 2024 21 सितंबर को 21 सितंबर को मनाया गया है और दूसरा देख रहा है मैं दूसरा क्या लिखा है इस वर्स यानि 2024 के बात कर रहा है इस वर्स सहुख्त राष्ट ने अंतराष्टिय सांती दिवस के लिए जो विसाय की रूप में जो विसाय की रूप में जो चुना गया है विसाय की रूप में सांत की संस्कृति विक्सित करना है सांत की संस्कृति विक्सित करना चुना है ठीक है जिसमें से option number A है आपका, option number A है आपका केवल एक, option number B है आपका केवल दो, option number C है आपका एक और दो, और option number D है ना तो एक नहीं दो, पर आप ध्यान कीगा कि हमें ये पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है, ठीक है, कौन सा कथन सत्य है, तो बताइए बाई क्या होगा इसका, कौ आज़िए आगे बढ़ते है एसी करम हम आगला ख्रंटाड पहसका है आगला उठास पहस्का है price हाली है हाली में सर उस्रेज़ प्रेटन गाउंप्रत्युक्ता 2024 में जीवंत गाउं जिसे बाइविरेंट भिलेज भी से कहते हैं, जीवंन्त गाउं की श्रेणी में हर्सिल और गुंजी गाउं कहां पर इस्तित हैं, पर लेकिन अगर मैं बात करू का तो हर्सिल कहां पे है यह हरसिल है आपका जो है उतरकासी में है ठीक है और अपने परेटन के लिए बहुत ही बहतरीन जगह है ठीक है और जो गुंजी गाओं है जो गुंजी गाओं की जो बात आती है यह आपका जो है पितोरागड में ठीक है यह कहा है आपका पितोरागड में है और यह हमा जो है नेपाल से लगती है तो यह सामरिक दिरिष्टी से यह गाउं भी क्या है हमारे लिए इंपोर्टेंट बन जाते हैं ठीक है ध्यानकना इसको जो है अर्फिल उतरकासी में है और गुंजी गाउं आपका पिथरागण में ठीक है और ध्यानकना यह जीवंत गाउं की बार है नंसे आप लोग देखिएगा हाली में मिस युनवर्स जप्रिश मिस युनिवर्स इंडिया दोजार चॉब़िस का किताब किसने जीता है ठीक है option number A है आपका उर्षा ठाकुर, option number B है उर्वसी रोतेला, option number C है रिया सिंगा, option number D है इन मेंसे कोई नहीं, तो बताइए भाईजी कौर है, आप लोग बताईए इसका आणसर सरी करिए है, हुए, इसका आणसर जो सही होगा, तो बताईए भाईजी कौर्य कोई है, बता लिए आप लोगों ने, ठीक है, तो option number C, यानि कि रिया सिंगा, रिया सिंगा जो है सही आंसर है और इनका जो जन्म है जन्म इस्तान है इनका उयमादाबाद में हुआ ता गुजिराद की बात हो लही है द्यानक ना इस बात को अगला question देखते हैं क्वेशन क्या है ques villages क्या है और अंत election है ठीक है, question number 20 देखते हैं, क्या है हमारे पास question number 20, question number 20 है हमारे पास, question number 20 है कि हाली में समलेंगिक जोडों को साधी की अनुमति देने वाला, का देने वाला तीसरा एस्याई देस कौन सा है तीसरा पूछ रहा है पहला नहीं पूछ रहा है तीसरा पूछ रहा है ञ多ब पैला है आपका जो को सनने ओप दिया है मरदने के FREकाउन कौन буली फ्रान acknowledging ठीक है यह तो हमारे पास 20 क्वेशनों की एक स्रिंखला थी जो आप लोगों के लिए इंपोर्टेंट बन जाती है और इसी क्रम में मैंने सोचा कि क्यों न मैं एक पैरिस ऑलम्पिक जितना भी मेरे को लगा इंपोर्टेंट डेटा है फैक्ट है वह आने वाले एक्जामों के जो है इसको एड़ण जरूर करें आप लोग इसको देखेगा कि क्या क्या इसमें जो है question क्या पूछा किया इसमें है इसमें question answer format में नहीं है या आपके लिए factual information के रूप में है ठीक है तो पैरिस ओलम्पिक आप लोग देखेंगे कभी स्टार्ट हुआ था यह हुआ था आपका जो है 26 जुलाई 26 जुलाई से लेकर के 11 अगस्त 2024 के मध्या कहां पर हुआ यह पैरिस में हुआ था ठीक है और कौन सा है यानि यह करम पूछा जाएगा तो यह 33 स्वाँ है कर 1923 जाब तीक है फिर इसमें देखते हैं क्या जो है थीम क्या थी इस बार कि यारी 2024 में थीम क्या थी ठीम है हमारे पास लेट लेट्स vous and celebrate ठीक है लेट्सMEachine celebrate और इसके बाद लेखते है सुभंकर क्या है इसका दप्रेजिस इसका जो है दप्रेजिस इसका क्या है सुभंकर है दप्रेजिस ठीक है फिर इसी देखते हैं अगली स्लाइड में क्या है मारे पास अगली स्लाइड में जो हमारे पास है अगली स्लाइड में हम लोग देखेंगे अगली स्लाइड में आदर सुवा के हो गया सुवंकर हो गया अब यहाँ पर सम लोग देखेंगे इसमें हमारे पास देखेगा आप लोग इसमें पूछा जाएगा कि उद्गाटन समारों में धजवाक यानि उद्गाटन समारों में धजवाक कौन थे इसमें उद्गाटन समारों में जो धजवाक हैं वो हैं तुमारे PV सिंदू और सरत कमल ठीक है और जो पूछा जाएगा कि भाई समापन समारों अगर समापन की अगर बात आती है तो समापन समारों में जो धजवाक की अगर बात आती है तो ये हैं तुमारे मनुभाकर और पी- आर स्रीजिस ठीक है भई ठीक है फिर अगली लाइन में हम देखते हैं इस बार जो है कि भाई पूछा जाएगा कि भाई भारत की तरब से मसाल वहक रहे तो वह कौन रहे हैं हमारे पास ये हैं तुमारे एविनाव बिंदराजी ठीक है मसाल वहाग के रूप में ये रहे हैं और एविनाव बिंदराजी को जो है एक पुरुषकार भी दिया गया इस समय वो दिया गया वो है तुमारा ओलमपिक ओडर पुरुषकार इंपोर्टेंट है पूछा जाता है ध्यान गना इसको ठीक है ओलमपिक ओडर पुरुषकार ठीक है इसी करा में हम अगला देखते हैं अगली स्लाइड में क्या है हमारे पास ठीक है अगली स्लाइड आएगी अग् clinically स्लेट बर हम लोग देखेंगे यहां पर यहां पर हम लोग देखेंगे यहां पर हम लोग देखेंगे कि परिस ओलम्पिक में इस बार कितने देशों ने भाग लिया 206 देशों के रास्टे ऑलम्पिक समित्या और IOC स्रनारथी औलम्पिक टीम ने इसमें भाग लिया अर्थात जो है 206 देशों ने भाग लिया और आई-आई-ी-उसी की स्रनारथी ऑलम्पिक टीम ने इसमें भाग लिया ठीक है, और कुल इतने खेल हैं हमारे पास इस समय कुल कितने खेल थे वहाँ पे वो खेल थे हमारे पास 32 यानि 32 इसमें खेल थे ठीक है और अगर जो बात आती है कि भाई पैरिस ओलंपिक में भारत की जो पदक तालिका थी वो किस-किस को क्या मिला थोड़ा उसे भी देख लेते हैं किसे कौन सा पदक मिला ज़रा उसक से संबंदित हैं ठीक है इनको जो है सिल्वर मेडल मिला था ये भी आप लोगों नहीं सिल्वर मेडल अर्थात रजत पदक इनको मिला ठीक है मनुभाकर मनुभाकर को जो है टैन मीटर एयर पिस्टल में मिला इनको जो है ब्रॉंज मेडल मिला अर्थात ब्रॉंज मेडल य क्यूआर थी और मनुभाकर और स्रब जोट सिंग याणि मिक्स में इनको क्या मिला यानि के किस्टी से यह तुमारी एयर फिस्टल से और यहां पर इनको क्या मिला नीर क्या मिला यह केवल तुम्हारे पास रजत जो पदक आया वो केवल जो किस से आया है नीरा चुपड़ा जी द्वारा लाया गया इसमें ठीक है फिर इसमें आगे देखते हैं इस बार जो है हम देखेंगे पुरुस होकी टीम अर्थात जो हम बात करेंगे इसमें पुरुस होकी टीम की अगर बात आएगी यानि कि अगर आप बात करता हूं है पुरुस होकी टीम की ठीक है पुरुस होकी टीम इंडिया इसमें जो है इन्होंने कौन किस केल से यानि पु और धाफिछ स्कुम्मं सभी से सभाइब केन सालिक से क्ला पूंप और वांग French जूझा ध्यानकना है मनु भाकर ने 2024 में भारत के लिए पिन भाइला पंगी नहीं जीता धिक है फिर इसमे अगला देखते है अगला point है इसमें मनुभाकर ओलम्पिक निसाने बाजी में पदक जीतने वाली पहली भारतिय महिला बनी वई ठीक है पहली भारतिय महिला है इसलिए इंपोर्टेंट बन जाता है ठीक है चलिए आगे देखते हैं आगली स्लाइड में इसमें देखते हैं अमन से रावत सबसे युवा ओलम्पिक पदक बिजेता है यह भी इंपोर्टेंट है सबसे युवा ओलम्पिक पदक बिजेता है जो है वो कौन है तुम्हारे अमन से रावत जी है ठीक है अगला इसमें देखेंगे कि नीरत चोपडा ने पैरिस ओलम्पिक में पुरुसों की भाला फेंक इस परदा में दूसरे परियास में कितना 89.45 मीटर ठीक है का सर्वस रेस्ट थ्रो हासिल करते हुए कौन सा पदक जीता यहां पर रज़त पदक जीता ध्यानकना कि कितना मीटर फेंक इन्होंने 89.45 ठीक है ध्यानकना वाइस चीज़ का अगला है इसमें अगर जो 126 पदक मिले ठीक है पहले पहला इस्थान अर्था जो है पहला इस्थान जो है अमेरिका का है पहला इस्थान जो है पहला इस्थान है ठीक है और दूसरा इस्थान जो है चीन का है यानि इनको जो है 91 पदक मिले यानि सेकंड ट्रेंग का घर में बात करूंगा तो यह तु उसके बाद जो है चोथा स्थान पर हम लोग देखेंगे चोथे स्थान पर जो है कौन रहा चोथे स्थान पर चोथे स्थान पर जो है जापान रहा यानि जापान को कितने पदग मिले 45 मिले अगर भारत की अगर मैं बात करूँगा तो भारत की जो रेंकिंग है वो 71 है यानि इसमें से एक रजत पदक था और इसमें से पांच क्या थे इसमें काश्य पदक थे या ब्रॉंज मैडल थे ठीक है यह जो है पैरिस ओलम्पिक से संबनी जितने भी इंपोर्टेंट फेक्ट थे यह चीजे मैंने कोसिस करी है कि भाई जो है आप लोग जो है इसके माध्यम से यह पैरिस ओलम्पिक पूरा कवर करने की कोसिस की गई है आप लोग बताना कि आप लोगों को यह वीडियो कैसे लगी ठीक है और इसी क्रम में अगला जो लेकर के आओंगा वो बीस क्वेशन तो उसमें होंगे वाट उसमें जो है देखेंगे उसमें बजट का या बजट क्या कोई और important issue अगर होगा तो देखेंगे उसमें जो इस तरीके से important fact की रूप में एक साथ उसको भी हम लेते वे चलेंगे ठीक है तो आप लोग बताएगा कि कैसे लगी यह वीडियो ठीक है और चैनल को जो है like करना है subscribe करना है और अपने दोस्तों तक जो है वीडियो को CR करना है चले ठीक है thank you so much